फैमिली, कैसे हो आप सब? I hope सब बहुत ही अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे और मस्त होंगे। सो फ्रेंड, मॉर्निंग का टाइम हो रहा है तो हमारी तरफ से आपको सबको गुड मॉर्निंग, राधे राधे, जय श्री कृष्णा। और ये वीडियो जाएगा ट्यूसडे को, तो इसीलिए आज पहले से मैं विशेष भेजे दे रही हूँ आपको। हमारी तरफ से आप सभी को haritalika Teej की ढेर सारी शुभकामनाएं आपको और आपके पूरे फैमिली को। आपकी पूरी फैमिली बहुत अच्छे से खुश रहे, हैप्पी रहे और मस्त रहे। आप भी haritalika Teej बहुत ही अच्छे से मनाएं, यही हमारी आशा है। चलो हम अभी मॉर्निंग का काम करते हैं, इसके बाद मैं आपसे मिलती हूँ थोड़ी देर से, ठीक है? ओके, पोहा ले ली हूँ तो जिसको धुलना
छन्नी को खाली कर लेती हूँ। इसमें रोटी है शाम वाली।
आ जाइए फ्रेंड, पोहा बन के रेडी है, फटाफट से आ जाइए, बहुत ही टेस्टी पोहा बना है। इसके बाद नाश्ता वगैरह करने के बाद पूरा बिस्तर वगैरह फैला था तो मैं उसको समेट देती हूँ, क्योंकि सब काम एक लाइन से करते जाओ तो ज़्यादा सही रहता है। और जो भी कचरा है उसको हटा के और अच्छे से बिस्तर को क्लीन कर देती हूँ। तो कहा जाता है ना कि जब कभी भी थोड़ा सा लेट हो जाओ तो हर एक काम लेट ही हो जाता है। तो आज मैं रात में नींद नहीं आ रही थी, थोड़ी सुबह 6 बज गए थे उठने में, तो यही आज थोड़ा सा लेट लेट सा काम चल रहा है, लेकिन कोई बात नहीं, जल्दी से ही निपटाएंगे। दोनों बिस्तर को अच्छे से क्लीन कर दूंगी और दोनों का बेडशीट चेंज कर दी हूँ, दोनों को धुल दूंगी। और इधर चल रही है आरू की मस्ती। तो जितने कपड़े निकले हैं सारे कपड़े आज धुल दूंगी। धूप भी निकली है, अभी तो धूप निकली है लेकिन पता नहीं कब बारिश आ जाए, कुछ कह नहीं सकते। और आरू अपना खेलती रहेगी और मैं अपना काम करती रहूँगी। तो ये देख लीजिए हमारा किस तरीके से बेड वगैरह अच्छे से क्लीन हो गए हैं। तो ये चेयर में जितने आरू के टेडी हैं ना, तो उसको सजा के आरू रखती है और अपनी गुड़िया रानी को हेयर बैंड लगाती है और रख दी है म्यूजिक वगैरह, तो अपना संगीत का आनंद लेते रहेंगे। बताओ,
बोलो हाय।
हाय बोल दो।
घूमने गए थे। कहाँ गए थे? घूमने गए थे। देखो।
आरू को जब कुछ भी ना बोलो ना तो चुपचाप अपना लगी रहती है। दिखाऊं कैसे क्या कर रही है, क्या कर रहे हो आरू? हैं? हैं? अच्छा जी। और हर एक चीज़ यहाँ वहाँ फेंकती रहती है कुछ ना कुछ।
खेलोगी? खेलो। आज कुछ ज़्यादा ही कपड़ा है, सारी चीज़ें मैंने निकाला था, तो अभी मैं कपड़े को डुबो दी हूँ सरफ में। इसके बाद अभी जो अभी ब्रेकफास्ट वाला बर्तन है उसको धुल लूँगी। इसके बाद फिर खाना भी दाल इधर रख दूँगी, उधर जाऊँगी तो कपड़ा धुलती रहूँगी। तो चलो करती हूँ। ये मेरे बर्तन हैं, ये है, तो मैं इसको धुलूँगी। अभी ब्रेकफास्ट वाले बर्तन हैं और इधर दूध उबालने के लिए रख दी, थोड़े दूध आज लेट आया है। और ये घी था टिफिन में, तो इसको खाली करना है। इसको भी मैंने वो कर दिया, गर्म कर दिया, तो पिघल गया है पूरा। एक दूसरी छोटी वाली टिफिन में निकाल दूंगी। क्या हुआ आरू? और साथ साथ आरू परेशान करती रहती है। तो चलो दाल रख दी हूँ पकने के लिए। अब जाऊंगी कपड़ा धुलूंगी और अपनी महारानी को दिखाऊं क्या कर रही है मेरी महारानी बेटिया। नहीं लग रहा है, ए हे, क्या करें आप? लगा इसको, गुड़िया को हेयर बैंड लगाना है।
धूप खिलने की वजह से सारे कपड़े धुल दिए थे। तो जब भी कुछ भी काम करो तो आरू मेरे पीछे पीछे पक्का रहती है, क्योंकि अकेले हूँ तो कोई लेने वाला रहता नहीं, तो पीछे पीछे दौड़ती भागती रहती है। तो उसी को लेके काम करना थोड़ा सा, और जो भी काम आधे घंटे में होने वाला रहता है उसमें 1 घंटा आराम से लग जाता है, जो कि उसको ये फैलाएगी उसको, तो बच्चों के साथ हर किसी के साथ ऐसा होता होगा। कोई नहीं, अभी छोटी है, धीरे धीरे समझदार होती जा रही है। बस उसको लेके ही सारे काम मैं निपटा लेती हूँ। तो कपड़े डाल देती हूँ और फिर मैं आपको नीचे जाके आपसे मिलूँगी।
तो अब आ गई थी, इसके बाद दाल पका के रख गई थी, तो दाल को निकाल लूँगी और दाल में तड़का लगाऊंगी। तो वही जीरा और मिर्ची का तड़का लगाते हैं, थोड़े से घी डाल दी हूँ और डालूँगी, जीरा डाल दी हूँ और मिर्ची। तो यही लहसुन वगैरह नहीं डालते हैं, कान्हा जी को भोग लगाना पड़ता है, ये लहसुन प्याज मैं नहीं डालती हूँ। बस इसके बाद हम इसमें तड़का लगा देंगे और खाना हमारा रेडी है। तो आलू और केले की सब्ज़ी, दाल, सैलेड, चावल, सारी चीज़ें रेडी है। आ जाइए फटाफट से। अब ये इवनिंग का टाइम हो रहा है और खूब सारी मस्ती की, बहुत ज़्यादा बारिश हो रही थी तो कुछ भी नहीं कर पाई। अब हो गई है शाम, तो चलो बना लेते हैं खाना। खाना में बनेगी भिंडी की सब्ज़ी, तो वही जीरा और मिर्ची का तड़का लगेगा। अदरक था तो डालना भूल गई, बट कोई नहीं, ये भी सब्ज़ी बहुत टेस्टी बनती है। भिंडी की सब्ज़ी बनाऊंगी, इसके बाद मैं थोड़ा सा सेव टमाटर की सब्ज़ी बनाऊंगी, वो बहुत ज़्यादा पसंद है और थोड़ी सी चटपटी सी अच्छी और अच्छी लगती है। और आरू के साथ, आरू के नीचे रो रही है, ज़्यादा परेशान कर रही है, किचन में रखती नहीं, कैसे रखूँ, लगता है कुछ कहीं हाथ हाथ न जला ले, नीचे ही रहती है तो फिर चिल्ला चिल्ला के रोना चालू रहता है। तो नमक हल्दी डाल दी है, मसाले में धनिया पाउडर जाएगा, बस आराम से रेडी हो जाएगी। तो चलो बना लेते हैं। शाम के खाने में है ये है सेव टमाटर की सब्जी, भिंडी की सब्जी और रोटी। सेव टमाटर की बहुत ही टेस्टी और अच्छी सब्जी बनी है। रेसिपी तो नहीं शेयर की, लेकिन कभी ज़रूर करूँगी। बहुत ही अच्छी है, एकदम टेस्टी लाजवाब सब्जी बनी। देखो तो आरू क्या खा रही है, आरू खाएगी दूध रोटी। ये आरू है, हाय बोल दो। यहाँ सारा काम हो गया है, घर के जो भी काम थे वो निपटा दिए हैं और शाम के जो किचन की क्लीनिंग वगैरह है वो भी हो गई है। सब पूरा एकदम पूरा साफ़ सफाई अच्छे से, क्योंकि कल है haritalika Teej, तो कल भगवान के लिए स्पेशल भोग बनने वाला है, उसकी वजह से सारी अच्छे से मैंने डीप क्लीनिंग कर दी है जितना मुझसे हो पाया। तो कैसा लगा बताइएगा ज़रूर कमेंट करके। गिर जाओगी जब गिर जाओगी तो बेड में आ जाओ, बेड में आ जाओ, गिर जाओगी आरू। आरू आपका नोज कहाँ है? नोज आई।
कहाँ जाओगी पापा, कहाँ जाओगी? तो फ्रेंड खाना पीना सारी चीज़ें हो गई हैं और आरू भी सोने के लिए बिल्कुल रेडी है। सोगी ना? सोगी? बता दो कैसे सोती हो? सो जा सो जा सो जा रू सो जा। तो अभी एक चीज़ बाकी रह गया है, कल है haritalika Teej, तो अभी इस वाले, ये वाला होता है ना, इस कौन सा पौधा आप लोग बोलते हो? हमारे यहाँ इसे चिरचिरी का पौधा बोला जाता है। कुछ इस तरीके से होता है। इससे पहले ये वाला ब्रश करके इसके बाद खीरा खा के सो जाना होगा। तो ये वाला ब्रश करते हैं, इसके बाद फिर 4 बजे उठ के भोर में ही नहाना पड़ता है। तो चलो ये वाली ब्रश करेंगे और खीरा खाते हैं, फिर हम आप लोगों से मिलते हैं। तो इधर से भी निकाल दिए हैं, इधर से भी तोड़ के, इसमें चाकू और छिलने नहीं लगाया जाता, बस इसको ऐसे डायरेक्ट खाना पड़ेगा। तो शायद आरू भी खाए, उसका भी फास्ट रहेगा, तो खा लेते हैं। बोलते हैं कि अनाज की डकार नहीं आनी चाहिए, खीरा के ही आनी चाहिए। तो इतना खा लूँ ताकि इसी का डकार आए। आप लोग क्या कैसे करते हो हमें कमेंट करके जरूर बताइएगा। आधा तोड़ी थी तो आधा मैं खा रही हूँ, आधा आरू खा रही हूँ। क्या खा रहे हो? खीरा? खीरा खा लेते हो आप? <laughs> तो अभी मेहंदी भी नहीं लगाई हूँ, आरू जब सो जाएगी जब मेहंदी लगाऊंगी, थोड़े बहुत मेहंदी आ जाती है लगाते, तो देखते हैं कितना लगा पाती हूँ। आरू यदि टाइम देती है तो अभी लगाऊंगी, तो आरू ऐसे निकाल निकाल के और खा जाएगी, तो भी दिक्कत होगी ना मेहंदी में। घर की बनी हुई नहीं, मार्केट वाली है तो उसमें केमिकल भी रहता है। ये दे दो आप, ये दे दो, दे दो यार, अरे दे दो यार। बिल्ली कैसे बोलती है? काइट ऐसे कैसे कैसे उड़ता है काइट? चंदनिया। I hope family आज की हमारी वीडियो आपको पसंद आई होगी। पसंद आई है तो चैनल को एक लाइक करिएगा, न्यू है तो सब्सक्राइब करिएगा। मिलेंगे बहुत जल्दी बहुत इंटरेस्टिंग ब्लॉग के साथ, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर। आप सभी को haritalika Teej की ढेर सारी शुभकामनाएं।
बाय।
बाय। बोल दो एक बार और।